मतलब क्या हुआ कि इन आठ बंदों के पास जिनके पास फोर्टी फोर्टी टू रुपए थे, forty two forty two forty रुपए, अब ये फोर्टी रुपए रह गए, मतलब इनके दो दो रुपए कम हो गए सबके, आठ बंदों के। तीसरे के भी चार हजार माना था, चौथे की भी चार हजार माना था, इसकी चार हजार नहीं है, एक्चुअली में सात हजार है। तीन हजार एक्स्ट्रा कहाँ से लाया हूँ मैं? इन तीनों से बटोर के लाया हूँ एक एक हजार रुपये एक्स्ट्रा। वेल फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग एवरेज के क्वेश्चन करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको एवरेज के कॉन्सेप्ट समझाए थे, मैंने क्वेश्चन करवाए थे आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, मैंने आपको मार्क कॉन्सेप्ट के बारे में बताया था। अगर वो वाली वीडियो नहीं देखी है दोनों की दोनों तो जरूर उन वीडियो को देख लीजिए, तभी आपको वाली वीडियो में बहुत सारे कॉन्सेप्ट समझ में आएंगे, वरना नहीं आएंगे। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन लेके आए हैं आपके लिए, अप्रॉक्स ट्वेंटी क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन को करेंगे। ठीक है, और कुछ क्वेश्चन मैं आपको आपको होमवर्क के लिए भी दूंगा। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है कि the average of five number is twenty four, if one number is twenty. ठीक है, what is the average of remaining number. ठीक है, इसको करने के बहुत सारे तरीके हैं। आप ये निकाल सकते हैं कि टोटल सम कितना है, जैसे चौबीस नंबर है, ठीक है, चौबीस है नंबर है, पांच जनों के पास चौबीस चौबीस नंबर है, तो टोटल सम कितना हुआ होगा, एक सौ बीस हुआ होगा। ठीक है, अगर पांच जनों के पास चौबीस चौबीस रुपए हैं तो टोटल कितने रुपए होंगे, एक सौ बीस रुपए होंगे। ठीक है, अब आप बोलेंगे यहाँ तो नंबर बोल रहे हैं, मैं रुपए बोल रहा हूँ, रुपए इसलिए बोल रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में अच्छे समझ में आए, क्योंकि रुपए वाली चीज़ें जो ज़्यादा अच्छे समझ में आती हैं। ठीक है, पांच जनों के पास चौबीस रुपए थे, एक सौ पच्चीस, एक सौ बीस रुपए टोटल हुए। ठीक है, उसमें से एक बंदे के पास, ठीक है, जिसके पास में चौबीस रुपए मान रहा था, उसका चौबीस रुपए नहीं है, उसके पास बीस रुपए। ठीक है, मतलब बीस रुपए इसके पास हो गए, तो बाकी चार के पास कितने रुपए होंगे, सौ रुपए होंगे, जो कि चार जनों ने आपस में डिवाइड कर लिए होंगे, मतलब पच्चीस पच्चीस रुपए सबके पास होंगे। तो what is the average of remaining number पूछ रहा है। एवरेज ऑफ रिमेनिंग नंबर मतलब रिमेनिंग जो चार नंबर थे उनका एवरेज कितना आ रहा है, मेरा पच्चीस आ रहा है। ठीक है, एक अप्रोच ये है। सेकंड अप्रोच इसी में कर लेता हूँ, सेकंड मेथड। सेकंड मेथड मैं किस तरह से सोचता हूँ, देखिए सेकंड मेथड में ये सोचा मैंने कि पांच जने थे, एक दो तीन चार पाँच, सबके पास चौबीस चौबीस रुपए थे एवरेज, क्योंकि चौबीस दे रखा है तो मैं चौबीस मानूंगा सबके पास। ठीक है, एक के पास बीस है, मतलब मान लीजिए मैंने इसके पास बीस मान लिया, तो इसके पास चार एक्स्ट्रा माने थे मैंने जो कि इसके पास नहीं है, तो ये चार किसके पास जाएंगे, इन चारों में बढ़ जाएंगे, एक इसको मिलेगा, एक इसको मिलेगा, एक इसको मिलेगा, इसको मिलेगा। तो अब नया एवरेज कितना आ गया, पच्चीस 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 पच्चीस। जब सबका पच्चीस है तो एवरेज कितना होगा, पच्चीस। तो ये इसका आंसर बन जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप सोच सकते हैं। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन कह रहा था average age of family of a four member is thirty, तीस साल है चार जनों की एवरेज एज। ठीक है, if the father age is forty five, अगर फादर की एज फोर्टी फाइव निकल जाती है तो एवरेज एज बताइए मदर की और उसके दो बच्चों की। ठीक है, मदर है, उसका पहला बच्चा है, सेकंड बच्चा है और फादर हो गया। ठीक है, यहाँ पर एवरेज एज तीस दे, दे रखी थी, तो मैंने ये माना कि सबकी एज कितनी होगी, थर्टी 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 होगी। लेकिन मेरा अजम्पशन क्या, क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, क्योंकि इसने नेक्स्ट लाइन में ये बोल दिया कि फादर की एज फोर्टी फाइव है, मतलब जो मैंने थर्टी माना था उसमें पंद्रह मुझे और मानना पड़ेगा। ये पंद्रह मैं कहाँ से उठा के लाऊंगा, अपनी जेब से तो दूंगा नहीं, तो मैं क्या करूंगा, इन तीन जनों से पंद्रह छीन लूंगा, मतलब पांच इससे छीनूंगा, पांच इससे छीनूंगा, पांच इससे छीन लूंगा।
ठीक है। तो ये कितना बन जाएगा, पच्चीस, पच्चीस और पच्चीस, ठीक है। तभी तो यहाँ पंद्रह की जो कमी मेरे को मिल रही थी वो पूरी हो जाएगी। तो अब इन तीनों का एवरेज, जो कि इन तीनों का ही एवरेज पूछा है, मदर का, उसके पहले चाइल्ड का और सेकंड चाइल्ड का, तो पच्चीस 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 आ रहा है, तो एवरेज कितना होगा, पच्चीस। इसको आप पहले वाले मेथड से भी कर सकते थे कि चार जने हैं, सबका एवरेज तीस है, तो टोटल जने कितने हो गए, टोटल एज कितनी हो गई, यहाँ पर हो गई एक सौ बीस एज, ठीक है। फोर्टी फाइव तो पहले वाले की ही है, फोर्टी फाइव इसमें से कम कर लेंगे तो यहाँ पर कितना जाएगा, सेवेंटी फाइव, जो कि तीन जनों में से लेना है, तीन जनों के निकालना है ना, तीन जनों का एवरेज निकालना है, जिनका सम आ रहा है सेवेंटी फाइव, तो यहाँ पर एवरेज कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, क्योंकि तीन से डिवाइड करेंगे तो पच्चीस आ जाएगा एवरेज। दोनों मेथड से कर सकते हैं आप, जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। और ये जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम अकाउंट से मिल जाएगी, तो उसे ज्वाइन कर लीजिएगा, और हमारे व्हाट्सएप अकाउंट से भी आप ले सकते हैं अगर आप टेलीग्राम में नहीं है तो, ठीक है। उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखिए ये क्या कह रहा था, average score of a cricket team eight match के एक सौ अस्सी है, एट मैच के एक सौ अस्सी एवरेज है, ठीक है। तो टोटल सम कितना निकल गया, आप इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे। If the team score for six matches is nine hundred, अगर छह मैच का एवरेज नौ सौ है, ठीक है, छह मैच का एवरेज नौ सौ है, what is the average of last two matches, तो लास्ट टू मैचेस का एवरेज कितना होगा। तो देखिए इसको अब इस मेथड से करना सही रहेगा। यहाँ पर देखिए मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ सौ तो ये हो गया, आठ सौ और छह सौ कितना हो गया आपका, चौदह सौ हो गया, ठीक है, फोर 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 जीरो ये आपका आंसर आएगा, ठीक हो गया। कैसे किया मैंने, पहले पहले हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो एट हंड्रेड आ गया, फिर मैंने एट एट जा किया सिक्सटी फोर तो सिक्स फोर्टी आ गया, ठीक है। तो इनको प्लस कर दिया तो जी, जीरो फोर फोर्टीन ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो ये इसका टोटल सम निकला, उसमें से नौ सौ सम तो यहीं पर ही है, पहले छह मैच में से नौ सौ तो इनने ऐसे ही बना लिए, तो बचे कितने, बचे आपके पाँच, पाँच सौ चालीस, जो कि दो मैच में कवर करने थे, मतलब दो मैच से डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पर दो सौ सत्तर, मतलब पहले मैच में दो सौ सत्तर बने होंगे, दूसरे मैच में भी दो सौ सत्तर बने होंगे, तो आंसर कितना आएगा, दो सौ सत्तर आएगा इसका आंसर, ठीक हो गया। इसको इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। तो आपको सोचना पड़ेगा वहाँ कि कौन से दिमाग में आपके अप्रोच आ रही है, जो दिमाग में अप्रोच आ रही है उस अप्रोच को अटेम्प्ट कर लीजिए, ठीक है। और अप्रोच कैसे बनेगी, प्रैक्टिस से बनेगी, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चनों की उतनी ज़्यादा आपकी अप्रोच बनती रहेगी। The average weight of four student, चार स्टूडेंट थे जिनका एवरेज था साठ, एक नया बंदा आया, ठीक है, जिसने जिसका वेट था सेवेंटी फाइव, ये वही वाला कॉन्सेप्ट है, ठीक है। जब आपका नया बंदा जुड़ जाता है तो उसके हिसाब से एवरेज में क्या इफेक्ट पड़ता है। तो मैं, मैं मान के चल रहा था कि चार बच्चों का साठ है एवरेज, ठीक है, एक सेवेंटी फाइव वाला आ गया तो मैं इसको सेवेंटी फाइव नहीं मानूंगा, इसको मैं सिक्सटी ही मानूंगा और पंद्रह अपने पास रिजर्व रख लूंगा, ठीक है। तो अब पांच जनों का एवरेज कितना है, सिक्सटी है, क्योंकि हर किसी का सिक्सटी सिक्सटी वैल्यू है, लेकिन पंद्रह भी तो मेरे पास एक्स्ट्रा बचा है, वो मैं अपने पास रख के क्या करूंगा, कुछ नहीं करूंगा, ठीक है। तो मैं बांट दूंगा, पंद्रह बांटने हैं पांच जनों में, एक दो तीन चार पांच, तो सबको कितने मिलेंगे, तीन तीन मिल जाएंगे, सबको कितने मिलेंगे, तीन तीन मिल जाएंगे, तीन तीन मिल जाएंगे सबको, तो एवरेज सबका बढ़ जाएगा तीन तीन से, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था इससे पहले वाली वीडियोस में कि अगर सबका नंबर इक्वल है और हम इक्वल अमाउंट ऐड कर रहे हैं तो एवरेज भी नया उसी हिसाब से बढ़ेगा जिस हिसाब से हम अमाउंट को ऐड कर रहे हैं। जैसे यहाँ साठ था, मैं सब में तीन तीन ऐड कर रहा था, ठीक है, तो एवरेज में भी तीन का क्या हो गया, इंक्रीमेंट आ गया। तो न्यू एवरेज क्या बना यहाँ पर, ये न्यू एवरेज बन गया 63, जो कि इसका आंसर बनेगा। फिफ्थ क्वेश्चन करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन कह रहे थे average salary of a ten employees इतना है, if the manager salary is इतना, ये पहले जैसा क्वेश्चन है, ठीक है, जैसे हमारे ऊपर जो क्वेश्चन मैंने करवाए हैं ये इसी टाइप का क्वेश्चन है, तो ये आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है, ये आपका होमवर्क रहेगा, इसको आप घर से करिए लाइए, ठीक है, और आपका कमेंट में आंसर जरूर बताइए, ठीक है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन आया कि यहाँ पर लिखा था average of seven consecutive odd number is twenty one, ठीक हो गया। What is the third number in the sequence, ठीक हो गया, सात नंबर मान लिया मैंने, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। हमें पता है कि एवरेज क्या होता है, अगर कंसेक्यूटिव नंबर है, कंसेक्यूटिव मतलब नंबर मतलब क्या होगा कि लगातार नंबर होंगे, लगातार ऑड नंबर होंगे। जैसे कि अगर तीन है तो दूसरा नंबर पांच होगा, तीन के बाद पांच आता है ऑड नंबर, पांच के बाद कितना आएगा सात, सात के बाद कितना आएगा नौ। तो यहाँ पर जो डिफरेंस है वो दो दो का है, ठीक है, दो दो का डिफरेंस है। मैंने आपको बताया था अगर सेम डिफरेंस रहता है, चाहे दो दो का हो, चार चार का हो, दस दस का हो, बीस बीस का हो, तो उसमें जो बीच का नंबर होता है वही आपका एवरेज बनता है। तो स्टार्टिंग के तीन ये हो गए, लास्ट के तीन ये हो गए, बीच क्या बनेगा ये, तो ये कितना है ट्वेंटी वन है, हमसे ये कह रहा है एवरेज जो बनता है हमेशा बीच का बनता है, तो ये ट्वेंटी वन हो गया, यही हमारा एवरेज हो गया, ठीक है। तो ये हमसे कह रहा है थर्ड नंबर बताओ इन सीक्वेंस, मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड, मतलब इससे कम, इससे पहले वाला और नंबर क्या होगा नाइनटीन, तो नाइनटीन बनेगा आंसर, ठीक है। अगर ये मैं सिर्फ बोल लेता कि फिफ्थ वाला बताओ, ठीक है, फिफ्थ वाला नंबर बताओ इन सीक्वेंस, तो मैं कैसे बता ट्वेंटी वन में टू जोड़ देता, इसके बाद वाला और नंबर क्या होता ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री इसका आंसर होता, ठीक है। इसके बाद वाला सेवन्थ क्वेश्चन कह रहा था average number, average of nine number is seventy two, nine number है उनका एवरेज सेवेंटी टू है, the average of nine number is forty two, if one number is exclude, एक नंबर निकाल दिया हमने तो द नया एवरेज कितना बन गया, बिकम फोर्टी बन गया, ठीक हो गया। नौ बंदे थे, नौ बंदों के पास फोर्टी टू रुपए थे, ठीक है, हमने एक को चले चले गया, एक्सक्लूड होने वाला मतलब हट जाना हो गया, डिलीट हो गया या हट गया वहां से या चले गया, वो चले गया वहां से, तो अब आठ ही बंदे रह गए। अब आठ बंदों का एवरेज कितना हो गया, फोर्टी हो गया, मतलब जो बंदा गया होगा वो एक्स्ट्रा रुपए निकाल के ले गया, ठीक है, तभी तो यहाँ पर दो दो रुपए एवरेज कम हो गया। एवरेज कम होने का मतलब क्या हुआ कि वो एक्स्ट्रा लेके गया है, चालीस रुपए तो वो फोर्टी टू रुपए तो उसके पास होने ही चाहिए थे, क्योंकि एवरेज का मतलब हुआ कि नाइन के नाइन बंदों के पास फोर्टी टू रुपीज है, एक दो तीन चार जितने बंदे होंगे सबके पास फोर्टी टू रुपए होंगे। अब वो फोर्टी टू रुपए अपने तो ले ही गया, एक्स्ट्रा इनके भी ले गया, तभी तो इनका एवरेज में कमी आ गई, ठीक है। अब कितने ले गया होगा, कितने कम हुए हैं, आठ बंदों के दो दो रुपए कम हो गए, मतलब सोलह रुपए कम हो गए, तो ये सोलह रुपए एक्स्ट्रा लेके गया होगा, ठीक है। छह दो आठ और एक पांच फिफ्टी एट, तो इसका आंसर कितना बनेगा फिफ्टी एट। अगर ऐसे समझ में नहीं आया तो एक और तरीके से देखिए, मैं ये कह रहा हूँ कि नौ बच्चे थे, फोर्टी टू एवरेज था, मतलब सबके पास फोर्टी टू रुपए थे, ठीक है। अब आठ बंदे रह गए क्योंकि एक बंदा चले गया, अब एवरेज क्या हो गया वो फोर्टी हो गया। मतलब क्या हुआ कि इन आठ बंदों के पास जिनके पास फोर्टी फोर्टी टू रुपए थे, फोर्टी टू फोर्टी टू फोर्टी रुपए, अब ये फोर्टी रुपए रह गए, मतलब इनके दो दो रुपए कम हो गए सबके, आठ बंदों के, आठ बंदों के दो दो रुपए कम हो गए, तो टोटल सोलह रुपए कम हो गए। अब सोलह रुपए कम हो गए तो कहाँ गए होंगे, जो बंदा लेके गया होगा वो चोरी करके ले गया दो दो रुपए सबके उसमें से निकाल के, तो जो लेके गया उसके पास खुद के पास तो 42 होंगे ही, क्योंकि एवरेज 42 है, एवरेज का मतलब सबके पास 42 है, और 16 रुपए एक्स्ट्रा और ले गया चुरा के, आइए आठ बंदों के, तो 58 आपका इसका आंसर बनेगा। जो एक्सक्लूडेड नंबर है वो क्या है, 58 है, ठीक है। हमेशा अगर एवरेज गिरता है, ठीक है, अगर कोई किसी के जाने से एवरेज गिर जाता है तो हमेशा आप ये समझेंगे कि वो जो लेके गया वो एक्स्ट्रा रुपए लेके गया है। अगर किसी के जाने से एवरेज बढ़ रहा है तो मतलब वो कम रुपए लेके गया है, ठीक हो गया, आपके लिए छोड़ गया वो एक्स्ट्रा रुपए जो आप अपने उसमें ऐड कर सकते हैं। अब देखिए नया क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा था, average of a group of a five friend, पांच फ्रेंड थे जिनका एवरेज ग्रुप था 25, ठीक है, मतलब सबकी एज 25 25 25 थी। एक नया फ्रेंड आया जिसकी एज थी 28, अच्छा एक 28 वाला आया, तो नया एवरेज क्या होगा पूछ रहा है, ठीक हो गया। पांच जने थे, सबका एवरेज 25 था, ठीक है, अगर एक और जना नया आता उसकी एज भी 25 होती तो एवरेज कितना रहता, एवरेज 25 का 25 ही रहता, क्योंकि एवरेज में कोई फर्क नहीं पड़ता। पहले भी 25 जना आया, एक जना नया जना आया उसकी एज भी 25 है, तो 25 ही रहेगा एवरेज। अब एवरेज बढ़ जाएगा, कितने से बढ़ जाएगा, ये तीन एक्स्ट्रा लेके आया है, 28 है ना इसके पास, 25 में तीन एक्स्ट्रा लेके आया, ये तीन कित-, कितनों में बटेंगे, अब कितने जने हो गए, अब छह जने हो गए, ठीक है, क्योंकि नया आया है, छह जने हो गए टोटल। छह जने में तीन तीन रुपए बांटने हैं, तो हर किसी को कितने मिलेंगे, पॉइंट फाइव रुपीज मिलेंगे, मतलब डेढ़ डेढ़ रुपए सबको मिलेगा, तो पॉइंट फाइव से बढ़ जाएगा तो ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव आएगा। तो एवरेज कितना बढ़ गया, ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव बढ़ गया। फिर से समझाता हूँ, देखिए पांच जने थे, सबकी एज थी पच्चीस, एक जना आया, अगर उसकी एज पच्चीस होती तो सेम रहता है एवरेज, लेकिन एवरेज सेम नहीं रहेगा, क्यों, क्योंकि वो ज़्यादा लेके आया अपने पास, एक्स्ट्रा रुपए लेके आया है, तीन रुपए एक्स्ट्रा लेके आया है। अभी तीन रुपए कितनों में बांटने हैं, छह जनों में बांटने हैं, क्योंकि छह जने हो गए ना, पहले पांच थे अब छह जने हो गए, छह जनों में बांटने, तो कितने रुपए पड़ेंगे, वन बाई टू, मतलब हाफ रुपीज, हाफ रुपीज मतलब जीरो पॉइंट फाइव रुपीज बटेंगे सब में, तो जीरो पॉइंट फाइव रुपीज अगर बटेंगे तो हर किसी का जीरो पॉइंट फाइव रुपीज बढ़ जाएगा, क्योंकि पच्चीस तो पहले ही से ही थे, अब जीरो पॉइंट फाइव रुपीज और मिल रहे हैं, तो कितना हो जाएगा यहाँ पर twenty five point zero point five add हो जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है, ये आपका आंसर बनेगा। ये भी देखिए सेम क्वेश्चन है, ये भी आपका होमवर्क रहेगा कि छह नंबर दे रखे हैं, एक का पैंतीस है, एक नंबर उसमें से चालीस है, तो बाकी का निकालिए, ठीक है। आसान आसान क्वेश्चन मैं आपको घर के लिए दे रहा हूँ, टफ वाले यहाँ पर करा रहा हूँ, टफ क्या करा रहा हूँ ये भी ईजी है आपके लिए, क्योंकि यहाँ पर Interview में इसी लेवल का पूछा जाता है, इससे हार्ड लेवल का नहीं आएगा, ठीक है, तो उसकी टेंशन आप मत लीजिए, ठीक है। अगर ज़्यादा हार्ड वाले कराने होंगे तो इन द एंड मैं क्या करूँगा, सारे जब टॉपिक्स खत्म हो जाएंगे तो कंबाइन करके बिल्कुल खिचड़ी बना के आपको दे दूंगा, तब आपको समझ में नहीं आएगा कौन सा क्वेश्चन कहाँ से आया है, ठीक है। इसी तरह से आपकी प्रैक्टिस की जाती है। देखिए प्रैक्टिस किस तरह से की जाती है, आपका एक टॉपिक है मान लीजिए स्टार्ट हो गया, ठीक है, जैसे आपने एवरेज कर लिया, ठीक है, आपने रेशियो प्रोपोर्शन कर लिया, ठीक है, आपने परसेंटेज कर लिया, आपने प्रॉफिट एंड लॉस कर लिया। अब जो क्वेश्चन किए जाते हैं, जैसे आपने जब एवरेज किया तो आप एवरेज के क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, जब रेशियो प्रोपोर्शन कर लिया तो एवरेज के क्वेश्चन प्लस रेशियो प्रोपोर्शन के भी क्वेश्चन कीजिए और नए क्वेश्चन कीजिए, वही पुराने वाले मत कीजिए। पुराने वाले वही क्वेश्चन करे, करे जाएंगे जो क्वेश्चन आपको नहीं आए, जो आपको देखना पड़ा जिसका आंसर, ठीक है, जिसका सोल्यूशन आपको सर्च करना पड़ा गूगल में, ठीक है, वही क्वेश्चन को आप रिपीट करेंगे दोबारा। वो क्वेश्चन को नहीं करेंगे दोबारा रिपीट जो आपने एक बार में कर लिए। जो भी क्वेश्चन आपने वन गो में खुद से कर लिए, चाहे वो आप यूट्यूब से वीडियो देख रहे हैं, चाहे ये वाले क्वेश्चन है, ठीक है, अगर वन गो में कर लिया आपने वो क्वेश्चन, तो उन क्वेश्चन को आप दोबारा नहीं करेंगे। किन क्वेश्चन को दोबारा करेंगे? जिनको आपको टाइम लग रहा है, जिसको दो बार आपने करा तब भी सोल्यूशन नहीं आया, तीन बार करा तब सोल्यूशन आया, या फिर आपको सोल्यूशन देखना पड़ा, तो उसको आप दोबारा जब रिवीजन करेंगे, चाहे दूसरे सब्जेक्ट का भी कर रहे हो, दूसरे चैप्टर, दूसरे टॉपिक का भी कर रहे हो रिवीजन, तब भी आपको वो पहले वाले क्वेश्चन को रिवीजन करना है। तो रिवीजन करने की टेक्निक क्या होनी चाहिए? एवरेज किया, एवरेज क्वेश्चन किए, रेशियो प्रोपोर्शन कंप्लीट हो गया, रेशियो प्रोपोर्शन के क्वेश्चन किए, उसके साथ एवरेज के वो क्वेश्चन किए जो पिछली बार नहीं हो पाए थे आपसे, या जिसमें आपको टाइम लगा था ज़्यादा, तो वाले क्वेश्चन करने। इसी तरह से इसमें भी परसेंटेज का जब करेंगे प्रैक्टिस, तो परसेंटेज क्वेश्चन भी करेंगे, रेशियो प्रोपोर्शन के क्वेश्चन भी करेंगे, एवरेज के क्वेश्चन भी करेंगे, और रेशियो प्रोपोर्शन के और एवरेज वाले क्वेश्चन करेंगे जो आपसे एक गो में नहीं हुए, जिसको आपको टाइम लगा ज़्यादा, ठीक है। इस तरह से आपकी प्रैक्टिस की जाती है, इस तरह से आपको ज़्यादा देर तक वो याद रहते हैं, ठीक है, सालों सालों तक वो कॉन्सेप्ट आपको याद रहते हैं, ठीक हो गया। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि किस तरह से रिवीजन करना है। अगर आप चाहते हैं कि मैं डिटेल प्रोसेस बनाऊँ, किस तरह से रिवीजन करना चाहिए, किस तरह से आप अपने डिसिप्लिन को मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है, डिसिप्लिन को मेंटेन करने के लिए, माइंड को कंट्रोल करने के लिए क्या क्या टेक्निक यूज़ की जा सकती हैं, तो वो उनके लिए भी आप हमें कमेंट बता सकते हैं। हम जरूर एक वीडियो बनाएंगे आपके लिए जिससे आप डिसिप्लिन अपना इंप्रूव कर सकते हैं, ठीक है, जिससे आप प्रोडक्टिविटी अपनी इंप्रूव कर सकते हैं और जिससे आप अपने कॉन्सेप्ट को, अपने टॉपिक्स को लंबे टाइम तक याद कर सकते हैं। और रिवीजन करने का तरीका क्या होना चाहिए, टाइम कैसे मैनेजमेंट करना है, वो सारी मैं एक वीडियो में बात कर लूंगा, अगर आप हमें रिस्पॉन्स देंगे तो कमेंट में। तो आप क्वेश्चन पे आ जाते हैं, ऑफ द टॉपिक हम बहुत ज़्यादा चले गए, ठीक है। तो इस चीज़ को मैं यहाँ पर रख रहा हूँ ताकि आप नोट कर लें, यहाँ पर इसको सोल्यूशन करूंगा मैं, ठीक है। तो average of weight of eight student is 160 कह रहा है, ठीक है, आठ बच्चों का एवरेज 160 है। If a height of a new student is 180, ठीक है, एक बच्चा आया जिसकी हाइट 180 थी, what is the new average पूछ रहा है हमसे, ठीक है। आठ बच्चों की 160 थी, अगर नौवां बच्चा आया जो नाइन्थ बच्चा था, ठीक है, उसके एवरेज, उसकी जो हाइट थी अगर 160 होती तो कोई फर्क नहीं पड़ता, एवरेज में 160 का 160 ही रहता, लेकिन वो 20 एक्स्ट्रा लेके आया। अब वो 20 किसमें बटेंगे, 20 बढ़ जाएंगे 9 जनों में, क्योंकि अब 9 जने हो चुके हैं, ठीक है। तो हम इसको डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ पर कितना जाएगा, यहाँ पर पॉइंट एटीन या पॉइंट टू टू टू, इस तरह से आंसर आएगा। तो यहाँ पर पहले का एवरेज क्या था 160, और इसमें ये ऐड हो जाएगा क्योंकि हर किसी को 2.22 रुपए ज्यादा मिलेंगे, ठीक है, हर किसी की हाइट 2.22 इंक्रीज हो जाएगी। तो यहाँ पर ये आपका एवरेज बनेगा, ठीक है। एवरेज को आप इस तरह से अगर देखेंगे ना, हर किसी का वन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज है, 180 वाला है तो उसको मैं 160 मान लेता हूँ, 20 अपने पास रख लेता हूँ, फिर बांट दूंगा सब में। तो इस तरीके से आपको बहुत जल्दी क्वेश्चन आंसर मिले, क्वेश्चन का आंसर मिलेगा, ठीक है। बहुत बच्चे मल्टीप्लाई डिवाइड करने में ही रह जाते हैं, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो ईजिली आपके क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। ये कह रहा है average of six consecutive even number is 24, six consecutive even number is 24, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, एक मिनट रुकिए, एक दो तीन चार पाँच छः, छः नंबर का एवरेज कह रहा है सिक्सटी फोर, ये गलत है, यहाँ पर ऑड होगा, क्योंकि अगर इवन नंबर है, ठीक है, जिस हिसाब से क्वेश्चन कह रहा है, अगर इवन नंबर है और इवन ही हमारे पास नंबर्स हैं, जैसे इवन नंबर एक दो तीन चार पाँच छः, छः नंबर है, ठीक है, इवन है ये, ठीक है, और नंबर भी इवन है, तो उसका एवरेज कभी इवन आ ही नहीं सकता, हमेशा ऑड आएगा, ठीक है। तो इसका एवरेज कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर मैं इस क्वेश्चन को सही भी मान लूँ, ठीक है, तो यहाँ पर इसका कहने वाला हुआ कि एवरेज क्या है, इवन है, मतलब पहले के तीन ले लो, दूसरे लास्ट के तीन ले लो, बीच का ये नंबर है ये चौबीस है, तो ये क्या इस ये वाला नंबर क्या तेईस होगा, तो अगर ये वाला नंबर तेईस हो जाएगा तो इवन कैसे रह जाएगा, इवन नहीं रहेगा ना, तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत है, यहाँ इवन नहीं आएगा, ये चेंज कर लीजिएगा, यहाँ ऑड होगा, ठीक है, ऑड होगा ये, तभी ये हो, हो सकता है वरना नहीं हो सकता है। क्या कह रहा है, ऑड नंबर है चौबीस है एवरेज, एक दो तीन चार पाँच छः, तो स्टार्टिंग के तीन लास्ट के तीन, क्योंकि हमें मिडिल वाला निकालना होता है, मिडिल वाला हमेशा क्या होता है एवरेज होता है, तो ये मिडिल वाला इसका एवरेज निकला, मतलब चौबीस निकला इसका एवरेज, ठीक है। तो इससे पहले वाला नंबर क्या होगा, तेईस होगा, और इसके बाद वाला पच्चीस होगा, सिंपल सी बात है। अगर ये समझ में नहीं आ रहा है तो इसका मतलब आपने पहले वाली दो वीडियोस नहीं देखी हैं, वो जरूर देखी जाके। अभी इसके कह रहा था sum of the second and the third number, second और थर्ड नंबर का एवरेज कितना होगा, ये इससे कितना होगा, उन्नीस होगा, क्योंकि कंजिक्यूटिव ऑड नंबर्स है, तो उन्नीस और तेईस को हम प्लस कर देंगे, जो कि आएगा फोर्टी थ्री, जो कि आपका आंसर बनेगा, सॉरी फोर्टी फोर, जो कि आपका आंसर बनेगा। फोर्टी फोर भी क्यों बनेगा, फोर्टी टू बनना चाहिए था, राइट, हाँ नौ तीन बारह होता है ना, फोर्टी टू बनेगा। ये सही पूछा, the sum of the second and third number, ठीक है, सेकंड एंड थर्ड नंबर, तो उन्नीस सौ चौबीस, फोर्टी टू बनेगा। यहाँ पर आंसर भी गलत देखा है हमारे कंटेंट राइटर ने, थोड़ा गलती कर दी, ठीक है, डांट लगानी पड़ेगी, कोई बात नहीं, ठीक है, हो जाता है। अब देखिए बारहवां क्वेश्चन हम लोग करते हैं, the average age of a group of eight friend is twenty eight, if the youngest age is twenty one leave the group, ठीक है, काफी आसान क्वेश्चन है, ये आपको होमवर्क दे रहा हूँ मैं, ठीक है। नहीं आता है तो कमेंट में पूछिए, इंस्टाग्राम में पूछिए, फेसबुक में पूछिए, जहाँ चाहिए वहाँ पूछिए, हम सारे सोशल मीडिया में एक्टिव रहते हैं, ठीक है। The average marks of a five subject is 75. If the student score 80 marks in the sixth subject, what is the new average? Okay, ये वही क्वेश्चन है। पांच जने सेवेंटी फाइव रुपीज है सबके पास, एक जना आया, ठीक है, एट्टी रुपये लेके आ गया, पाँच रुपये एक्स्ट्रा लेके आ गया, ठीक है। जो पाँच रुपये मुझे कितने जनों में बांटने हैं, छह जनों में, क्योंकि अब छह जन हो गए टोटल, ठीक है। इसके पास सेवेंटी फाइव माने मैंने और पाँच रुपये अपने पास रख लिए, और पाँच रुपये अपने पास रख के करूंगा क्या, मैं बांट दूंगा बच्चों में। कितने बच्चे हैं, छह बच्चे हैं, पाँच रुपये बांटना है छह बच्चों में, तो यहाँ पर इसको डिवाइड कर लेंगे तो आएगा जीरो पॉइंट फिफ्टी फिफ्टी हो जाएगा, यहाँ पर सेवन सिक्स सेवन सिक्स हो जाएगा फोर्टी एट, तो पॉइंट एट, पॉइंट एट अप्रोक्स कुछ आएगा, तो यहाँ पर ये आंसर बनेगा सेवेंटी फाइव पॉइंट एट। जरूरी नहीं है पूरा आंसर निकालें, अगर हल्का सही मैच कर रहा है तो आप टिक लगा के आगे बढ़ सकते हैं। इसके बाद वाला क्वेश्चन क्या कह रहा था, average weight of eight person in a group is sixty five, if the weight of a trained include, ये भी होमवर्क है आपका, सेम क्वेश्चन है इससे पहले जो कराया, ठीक है, होमवर्क करके लाइएगा। ये हमसे कह रहा था average temperature of a Monday Tuesday Wednesday is thirty, if the temperature on Wednesday is thirty five, okay okay, what is the average temperature for Monday and Tuesday. थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, ये कह रहा है मंडे है, ट्यूसडे है, वेडनेसडे है, इन तीनों का एवरेज तीस है, तो मैं क्या मानूंगा तीस तीस और तीस। इसने नेक्स्ट लाइन में क्या बोला कि जो टेम्परेचर है, जो वेनेसडे को कितना हो गया, थर्टी फाइव हो गया। मतलब जो मैंने थर्टी माना था वो मैंने गलत माना था, वो थर्टी फाइव है। तो मतलब पाँच ज़्यादा मानने पड़ेंगे। पाँच कहाँ से लेके आऊँगा? इनकी जेब से निकालूंगा पाँच, इन दोनों की जेब में से मिलके पाँच रुपये निकालूंगा, तो मतलब ढाई ढाई रुपये इनके कम हो जाएंगे। मतलब ये एक्चुअल में होने कितने चाहिए था, ये थर्टी फाइव का है अगर, तो ये ढाई रुपये कम होगा, ये कितना होगा ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव, ये भी कितना होगा ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है। अभी कहते हैं what is the average of Monday and Tuesday, Monday और ट्यूसडे का एवरेज कितना है, दोनों सेम है, ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव आंसर बनेगा। अगर मंडे और वेनेसडे का पूछ लेता तो इन दोनों को ऐड कर देते, टू से डिवाइड कर देते। अगर ट्यूसडे वेनेसडे का पूछ लेता तो इन दोनों को प्लस कर लेते, टू से डिवाइड कर लेते, ठीक है। लेकिन इसने हमसे पूछा क्या है, मंडे और ट्यूसडे का पूछा है, जो कि सेम क्वांटिटी आ रही है ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव, तो ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव का आंसर बनेगा, ठीक है। अब हमसे क्या कह रहा था, average speed of a car of a round trip is sixty kilometre per hour, if the speed going is fifty percent fifty kilometre per hour, what is the speed returning. तो इसके बाद वाला क्वेश्चन क्या कह रहा था, average speed of a car of a round trip is sixty kilometre per hour, if the speed going is fifty kilometre per hour, what is the speed returning. तो यहाँ पर देखिए ये स्पीड, ये एवरेज का क्वेश्चन तो है ही, लेकिन ये साथ में स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन भी है। तो हमने अभी तक आपको स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट नहीं समझाया है, ठीक है, कि एवरेज स्पीड क्या होती है, एवरेजेस ऑफ स्पीड क्या होती है, ठीक है, दोनों में फ़र्क क्या है, ठीक है, और एवरेज स्पीड कैसे निकालते हैं, और स्पीड टाइम का और डिस्टेंस का क्या कोरिलेशन है, ठीक है। अभी मैं क्वेश्चन सॉल्व तो करा दूंगा, लेकिन आपको यहाँ पर समझ में नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि हमें डिटेल में जाना है। जैसे मैंने आपको एवरेज क्वेश्चन में मार्क कॉन्सेप्ट समझाया था, उसका तरीका मैंने बताया कि क्यों हो रहा है ऐसा, ठीक है। तो इसको हम अभी के लिए अवॉइड करते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है, हम स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस में इसको कवर करेंगे सेम क्वेश्चन को, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको काट दीजिए, ठीक है, ये आपका उससे भी कट जाएगा, ठीक है। जब मैं पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा तो हटा दूंगा इसको, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर लिख दूंगा कुछ। तो अब इसके बाद वाला क्वेश्चन क्या कर रहा है, average monthly income of four member is four thousand, if one member income is seven thousand, what is the average income of three member. ठीक है, काफी आसान क्वेश्चन है। चार मेंबर है, चार हजार है, ठीक है, उसमें से एक मेंबर है, उसमें से एक मेंबर, नया मेंबर नहीं आया, इसमें एक उसी मेंबर की बात हो रही है, उसमें से एक मेंबर है, उसकी जो एवरेज सैलरी है वो सात हज़ार है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, पहले की मैं चार हज़ार मान था, दूसरे की भी मैं चार हज़ार माना था, तीसरे की भी चार हज़ार माना था, चौथे की भी चार हज़ार माना था, इसकी चार हज़ार नहीं है, एक्चुअली में सात हज़ार है, तीन हज़ार एक्स्ट्रा कहाँ से लाया हूँ मैं, इन तीनों से बटोर के लाया हूँ एक एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा। तो अगर एक हज़ार रुपये इनसे माइनस हो गया, एक हज़ार रुपये इससे माइनस हो गया, एक हज़ार रुपये इससे माइनस हो गया, तो इनका नई इनके कितनी होगी, तीन हज़ार, तीन हज़ार और तीन हज़ार, तो इनकी नई जो इनकम होगी वो तीन हज़ार हो गई। तो अगर average income of other three पूछ रहा है, ये तीनों के एवरेज पूछ रहा है, तो इसका एवरेज तीनों का सेम है, तीन हज़ार है, तो यहाँ पर तीन हज़ार एवरेज होगा, ठीक है। फिर कह रहा था average of seven consecutive odd number is twenty nine versus fifty nine, ये भी सेम क्वेश्चन है, अभी करवाया, ठीक है, तो होमवर्क रहेगा आपका ये। If the first ten over, ठीक है, ये थोड़ा अलग सा आया क्वेश्चन, क्रिकेट गेम वाला आ गया, ठीक है, इसमें तो आप आसानी से बता देंगे, ठीक है। रन रेट है three point two, what should be the run rate of remaining forty hour to reach a target of two eighty two, ठीक है, टारगेट कितने का है, टू एट्टी टू का टारगेट है, मैं दूसरी टीम ने टू एट्टी टू रन बनाए हैं, आपने दस ओवर में कितने रन बनाए, बत्तीस रन, क्योंकि थ्री पॉइंट टू के हिसाब से दस ओवर में बत्तीस रन बनेंगे, तो बत्तीस रन इसमें से, तो बत्तीस रन इसमें से हम लोग कम कर लेंगे, ठीक है, तो बत्तीस रन कम कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, टू फिफ्टी, दो सौ पचास रन बनाने कितने ओवर में, चालीस ओवर में, ठीक है, तो चालीस इसको डिवाइड कर देंगे, सिक्स फोर जाओ तो ट्वेंटी फोर पॉइंट वन आएगा, two point five, six point two five answer आ जाएगा आपका। मतलब आपका जो एवरेज आपका ओवर का रन रेट होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, सिक्स पॉइंट टू फाइव। ठीक हो गया। इसके बाद वाला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, द ग्रोसरी सेल, एक ग्रोसरी सेल की गई है डिफरेंट डिफरेंट रेट में, ठीक है, और पांच कंसेक्यूटिव मंथ तक ये, ये इनके रेट रहे, पहला मंथ का, दूसरा मंथ का, तीसरा मंथ का, चौथा मंथ का, पांचवा मंथ का ये है। तो ये क्या कह रहा है, how much sale must be we have in six month so we get an average of sixty five hundred. Okay, तो पैंसठ सौ का एवरेज हो जाए अगर छठे महीने में हम कितने की सेल करें। काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो देखिए इसको किस अप्रोच से बना रहा हूँ मैं, अप्रोच ये मान रहा हूँ कि जो छह आइटम थे उनकी सबकी जो सेलिंग प्राइस थी वो सिक्सटी फाइव हंड्रेड की थी, ये मैंने माना, जबकि ऐसा है नहीं, ठीक है, मैं मान रहा हूँ अभी। जब सबकी सबकी सिक्सटी फाइव हंड्रेड की रही होगी तभी तो इसका एवरेज सिक्सटी फाइव हंड्रेड आया होगा, क्योंकि कह रहा है we must have in a six month so we get average sale of sixty five hundred, मतलब छह के छह मंथ की। देखिए क्वेश्चन में कंफ्यूज मत गया, छह के छह मंथ की एवरेज कितना बोल रहा है, सिक्सटी फाइव हंड्रेड बोल रहा है। तो मैंने सबकी करी हर मंथ की सिक्सटी फाइव हंड्रेड होती तो यहाँ पर एवरेज भी सिक्सटी फाइव हंड्रेड आ जाता, लेकिन हर मंथ की सिक्सटी फाइव हंड्रेड नहीं है। कितनी है, किसी की ज्यादा है किसी की कम है, कितनी कम है कितनी ज्यादा है वो कैलकुलेट कर लेंगे। जैसे सिक्स फोर्टी ये है sixty four hundred thirty five rupees, ठीक है, तो ये कितना कम है, ये है आपका, अगर ये आपका फोर्टी होता है साठ, सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव रुपए की कमी है इसमें, ठीक हो गया, इसमें सिक्सटी फाइव रुपए की कमी है। दूसरे वाले में कितने ज्यादा रुपए ज्यादा में बेचा गया है, यहाँ पर फोर ट्वेंटी सेवन रुपए में ज्यादा में बेचा गया है, ठीक है। यहाँ कितने में बेचा गया है, थ्री फिफ्टी फाइव रुपए में ज्यादा में बेचा गया है। इसके बाद कितने में ज्यादा में बेचा गया है, यहाँ पर हो गया पाँच सौ, पाँच सौ, पाँच सौ और सात सौ, सात सौ तीस रुपए में बेचा गया है, सात सौ तीस रुपये ज्यादा में बेचा गया है। उसके बाद आखिरी जो प्राइस आ रहा है वो आ रहा है सिक्सटी टू रुपीज। अच्छा ओके, यहाँ पर जो कितने रुपए में बेचा गया है, सिक्सटी टू रुपये एक्स्ट्रा में बेचा गया है। लास्ट वाला प्राइस ये six five six two, sixty two रुपये ज़्यादा में बेचा गया। तो मैं इसको इससे कैंसिल कर देता हूँ तो माइनस का तीन बचेगा मेरे पास, कितना बचेगा, माइनस का थ्री बचेगा। तो मैं इसको कैलकुलेट कर लूंगा, four two seven three five five plus seven thirty, इनको प्लस कर लूंगा तो कितना आएगा, देखिए सेवन थर्टी मैंने यहीं पर लिख लिया, छः पाँच कितना होगा, सात पाँच कितना हो गया, सात पाँच हो गया आपका बारह, बारह में से तीन गया नौ, नौ आया, ठीक है, ये माइनस का तीन भी करना था वो मैंने माइनस कर दिया, ठीक है। तो यहाँ कितना हो गया पाँच आठ दो दस, एक यहाँ कैरी लग जाएगा, सात तीन दस एक पंद्रह, तो पंद्रह सौ उन्नीस रुपये आपके पास एक्स्ट्रा बच गए। तो अब सिक्स मंथ में आप लोग क्या करेंगे, जब आपके पास एक्स्ट्रा पंद्रह सौ नौ रुपये हैं, ठीक है, अगर पंद्रह पंद्रह सौ नौ रुपये एक्स्ट्रा आपके पास हैं तो लास्ट के सिक्स मंथ में आपको पैंसठ सौ रुपये की चीज़ खरीदने की जरूरत नहीं है, मतलब सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपये की चीज़ खरीदने की जरूरत नहीं है। कितना कम रुपये खरीदेंगे आप, पंद्रह सौ नौ रुपये कम में खरीदेंगे। तो अगर मैं पंद्रह सौ नौ रुपये इस पैंसठ सौ में से कम कर देता हूँ, ठीक है, तो मेरे पास कितने रुपये बचेंगे, एक, यहाँ बचेगा नौ, यहाँ कितना बचेगा नौ, ठीक है, और यहाँ कितना बचेगा चार, फोर नाइन नाइन वन, जो कि इसका पहला ऑप्शन बनेगा, four nine nine one is the right answer, ठीक है। कैसे किया मैंने, कैसे सोचा, मैंने ये सोचा कि अगर सबके पास पैंसठ पैंसठ सौ रुपये होते, अगर पहले मंथ भी पैंसठ सौ रुपये का बिकता, दूसरे मंथ भी, तीसरे मंथ भी, चौथे मंथ भी और पांचवें मंथ भी, हर मंथ पैंसठ सौ का बिकता, तो हमारा जो एवरेज आता वो भी पैंसठ सौ ही आता, ठीक है। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, पहले मंथ थोड़ा कम में बेचा, दूसरे मंथ और ज़्यादा में बेचा, फिर तीसरे मंथ तीन सौ का फर्क आया, चौथे मंथ सात सौ का फर्क आ गया, मतलब सात सौ एक्स्ट्रा हो गए। तो अगर मैंने कैलकुलेट किया तो मेरे पास पंद्रह सौ नौ रुपये एक्स्ट्रा मेरी जेब में थे।
तो मेरे को लास्ट मंथ कितने की सेल करनी पड़ेगी, पैंसठ सौ की तो नहीं करनी पड़ेगी। अगर पैंसठ सौ की करूंगा तो पैंसठ सौ तो वो हो गए, पंद्रह सौ रुपये और हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे एक्स्ट्रा, ठीक है। तो पैंसठ सौ रुपये तो पहले से ही होंगे और पंद्रह सौ उन पंद्रह सौ नौ रुपये और जुड़ जाएंगे। तो मुझे पैंसठ सौ की यहाँ पर सेल नहीं करनी है लास्ट मंथ, कितने की करनी है, पैंसठ सौ में मैं पंद्रह सौ नौ रुपये कम कर लूंगा, माइनस कर लूंगा, जो कि मुझे आंसर दे देगा फोर नाइन नाइन वन, ठीक है। तो इतने की सेल मुझे लास्ट सिक्स मंथ में करनी पड़ेगी, लास्ट के छठे महीने में। लास्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा था, average weight of eight percent increase by two point five K G if a new person come in a place of one of the them is sixty five. ठीक है, ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे, काफी अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है कि एट परसेंट का जो एवरेज था वो टू पॉइंट फाइव से इंक्रीज हो गया। अगर ढाई इंक्रीज हो रहा है आठ जनों का, तो टोटल कितना इंक्रीज हुआ होगा, आठ दूनी सोलह हो गया, सोलह और चार कितना हो गया बीस, तो मतलब टोटल इंक्रीमेंट आया होगा ट्वेंटी का आया होगा, ठीक है। मतलब जो नया बंदा आया होगा वो बीस रुपए ज्यादा लेके आया होगा। अब ये क्वेश्चन में थोड़ा सा ट्विस्ट दे दिया इसने, इसने बोला कि when a new person comes in the place of one of them weight is sixty five, ठीक है। अब ये बंदा जो बंदा आया है, नया बंदा जो आया है, हीरो हमारा जो नया बंदा आया है जिसकी वजह से हमारा एवरेज बढ़ गया, ये किसी और बंदे की प्लेस पर आया है जिसका खुद का वेट कितना था, सिक्सटी फाइव था। तो ये हमसे पूछ रहा है कि इस बंदे का एवरेज एज कितना होगा, एवरेज कितना होगा। ओके, तो क्या हम इसको निकाल पाएंगे, आप ये बताइए, क्योंकि यहाँ पर मैंने डाटा इनएडिक्वेट भी दे रखा है कि यहाँ पर डाटा पूरा नहीं है, कंप्लीट नहीं है डाटा, ठीक है। तो हम इसको अब नहीं निकाल पाएंगे, क्योंकि अगर हमें पता होता कि पहले आठ बंदों की एवरेज कितनी है, ठीक है, और नए बंदे के आने से कितना एवरेज में इंक्रीज आया है, तो हम कैलकुलेट कर सकते थे, एज्यूम कर सकते थे, ठीक है। हो सकता है जो नया ये बंदा गया हो, ठीक है, ये एवरेज वेट से कम लेके गया हो वेट, एवरेज वेट मान लीजिए सेवेंटी फाइव था, ये सिक्सटी फाइव चले गया, तो दस तो इसमें एक्स्ट्रा ऐड हो गए, और जो नया आया वो कितने का आया, वो आपका एट्टी फाइव का आएगा, ठीक है, तो वो भी दस रुपये एक्स्ट्रा लेके आ गया, ठीक है। ये चीज़ समझ रहे हैं आप, अभी नहीं समझ रहे होंगे, इसको देखिए ध्यान से समझिए, इसका आंसर नहीं कैसे नहीं निकाल पाएंगे हम, ये देखिए, ये समझने की कोशिश कीजिए। मैं आपसे कह रहा हूँ कि आठ जनों का एवरेज टू पॉइंट फाइव से बढ़ गया, मतलब यहाँ पर बीस रुपये बढ़ गया। अब बीस रुपये दो तरीके से बढ़ सकता है, या तो जाने वाला जो जा रखा हो वो बीस रुपये कम लेके गया हो तभी बढ़ेगा, ठीक है, और आने वाला कुछ भी ना लेके आया हो, अगर आने वाला देखिए कुछ भी नहीं लेके आया, ये जीरो रुपये लेके आया, ठीक है, और जाने वाला बीस रुपये कम लेके गया, तो एवरेज में कितने का फर्क आएगा, बीस का फर्क आ जाएगा, बीस ऐड हो जाएगा एवरेज में आठ जनों में, ठीक है। अगर मान लीजिए अगर ये दस रुपये कम लेके गया और ये दस रुपये ज़्यादा लेके आ गया, तो भी बीस रुपये हो जाएंगे, क्योंकि दस रुपये कम लेके गया तो यहाँ पर दस रुपये एक्स्ट्रा जुड़ जाएंगे, और ये दस रुपये ज़्यादा लेके जाएगा तो इसके बाद दस रुपये और आ जाएंगे, तो टोटल बीस रुपये फिर से हो जाएंगे। तो अब आप मुझे ये बताइए कि ये नए बंदे का एवरेज कैसे निकाल पाऊंगा, मैं नहीं निकाल पाऊंगा, क्योंकि बहुत मल्टीपल कंडीशन बन रही है यहाँ पर। ये दस रुपये कम भी ले जा सकता है, बीस रुपये कम भी ले जा सकता है, ये दस रुपये कम भी ला सकता है, ऐसा कुछ भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक बंदा जा भी रहा है, एक बंदा आ भी रहा है, और जाने वाले का वेट भी नहीं पता है हमें, और जो जा रहा है उसका वेट पता है लेकिन एवरेज वेट नहीं पता है आठ परसेंट का कितना था, ठीक है, जो एवरेज में चेंज आ रहा है, तो डाटा इसमें इनएडिक्वेट होगा, ठीक है। तो इसका आंसर बनेगा डाटा इनएडिक्वेट। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। इन क्वेश्चन को आपको रिवीजन करना है एक और बार, अगर आपसे नहीं होते हैं क्वेश्चन तो हमें कमेंट बताइए कौन सा क्वेश्चन नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, कितना टाइम लगा, ठीक है।
तो आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.